Good morning students, how are you all? Last time हमने हिंदी व्याकरण में एक नया चैप्टर शुरू किया था, क्रिया। क्रिया किसे कहते हैं और उसके प्रकार के बारे में पढ़ा था। आज हम उसी चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे, उससे रिलेटेड कुछ एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्रिया, क्रिया किसे कहते हैं? किसी काम का करना या होना क्रिया कहलाता है। कुछ काम किए जाते हैं और कुछ काम स्वयं हो जाते हैं। हमने पढ़ा था कि क्रिया दो प्रकार की होती है, सकर्मक और अकर्मक। सकर्मक मतलब कर्म के साथ। जिन वाक्यों में क्रिया के साथ कर्म होता है उसे हम सकर्मक क्रिया कहते हैं। और अकर्मक क्रिया, जिन वाक्यों में कर्म नहीं होता उन्हें हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। उदाहरण के लिए, राम पत्र लिख रहा है, तो यहाँ पर इस वाक्य में पत्र शब्द जो है वो कर्म है, इसलिए लिख रहा है क्रिया सकर्मक क्रिया होगी। यहाँ पर बच्चा रो रहा है, तो इस वाक्य में कर्म नहीं है, तो ऐसी क्रियाओं को हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। इस वाक्य में पत्र कर्म है और इस वाक्य में कर्म नहीं है, इसलिए इसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। यहाँ कुछ वाक्य दिए हैं, इन वाक्यों में से आपको कर्ता, कर्म और क्रिया तीनों शब्दों को अलग करके लिखना है। पहला लिखा हुआ है, भार्गवी ने दाल चावल खाए, तो इस वाक्य में कर्ता क्या हुआ? भार्गवी। कर्म क्या है? दाल चावल। और क्रिया क्या है? खाए। तो इस तरह से बाकी वाक्यों में भी आपको कर्ता, कर्म और क्रिया अलग-अलग करके लिखना है। राम ने धनुष तोड़ दिया, तो कर्ता क्या हुआ? राम। कर्म क्या हुआ? धनुष। और तोड़ दिया इसकी क्रिया है। तो इस वाक्य में तीनों हैं, कर्ता, कर्म और क्रिया। जहां पर कर्म नहीं हो वहां आपको कुछ नहीं लिखना है। राम ने धनुष तोड़ दिया, राम ने क्या तोड़ दिया? तो क्या शब्द का जब उत्तर मिलता है तो वह सकर्मक क्रिया होती है। हिरन दौड़ता है, तो हिरन शब्द यहाँ पर कर्ता है और दौड़ता है क्रिया है, इस वाक्य में कर्म नहीं है। अगला है, अर्जुन तीर चलाता था, तो अर्जुन यहाँ पर कर्ता है तीर यहाँ पर कर्म है और चलाता था क्रिया है। तो इस तरह से अर्जुन कर्ता, तीर कर्म और चलाता था क्रिया। तो ये कौन सी क्रिया हुई? सकर्मक क्रिया। जिसमें कर्म आता है वो कौन सी क्रिया होती है? सकर्मक क्रिया। अगला है धरती घूमती है। तो धरती यहाँ पर कर्ता है और घूमती है क्रिया शब्द है। इस वाक्य में कर्म नहीं है, इसलिए यह अकर्मक क्रिया हुई। शिखा किताब पढ़ती है। शिखा क्या पढ़ती है? किताब। तो इस वाक्य में किताब कर्म है तो ये सकर्मक क्रिया हुई। और इस वाक्य का कर्ता कौन है? शिखा। काम करने वाले को हम कर्ता कहते हैं। शिखा। शिखा क्या पढ़ रही है? किताब। और पढ़ती है। तो शिखा कर्ता हुई, किताब कर्म और पढ़ती है क्रिया। तो इस तरह से आपको एक वाक्य में से कर्ता, कर्म और क्रिया शब्दों को अलग करके लिखना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया अकर्मक है या सकर्मक, पहचान कर लिखो। अब हमें यहाँ वाक्य को पढ़कर ये बताना है कि उसकी क्रिया अकर्मक है या सकर्मक है। पहला लिखा हुआ है, उषा रोज दौड़ती है। तो इस वाक्य में कर्म नहीं है, तो ऐसी क्रियाओं को हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। पिताजी अखबार पढ़ते हैं। तो पिताजी क्या पढ़ते हैं? अखबार। तो जब हमें क्या प्रश्न का उत्तर मिले तो वो कौन सी क्रिया होती है? सकर्मक क्रिया। कि इस वाक्य में अखबार शब्द कर्म है, इसलिए ये सकर्मक क्रिया हुई। दादी जी सो रही हैं, तो इस वाक्य में कर्म नहीं है, इसलिए ये हुई अकर्मक क्रिया। शोभा टेलीविजन देखती है। शोभा क्या देखती है? टेलीविजन। तो टेलीविजन शब्द यहाँ पर कर्म है, इसलिए यह कौन सी क्रिया हुई? सकर्मक क्रिया। निम्नलिखित धातुओं से क्रिया शब्द बनाकर उनका वाक्यों में प्रयोग करो। मतलब यहाँ हमें क्रिया का मूल रूप, जिसे हम धातु कहते हैं, वह दिया हुआ है, उससे हमें क्रिया बनाना है, ना या ता लगाकर। फिर हमें उसका वाक्य में प्रयोग करना है, उनसे वाक्य बनाने हैं। तो पहला दिया हुआ है खा, तो खा में ना जोड़ दिया तो बना खाना। आप खाता भी लिख सकते हो और इसका वाक्य बन जाएगा मोहन सेब खा रहा है या मोहन सेब खाता है। तो आप कोई भी वाक्य बना सकते हैं। गा, गा से हमने लिखा गाना, तो वाक्य बनाया अमित गाना गा रहा है, अमित गाना गाता है।
चल, चल से लिखा हमने चलना, चल में ना जोड़ दिया, चलना, और वाक्य बनाया वह गुस्से में चला गया। तो चलना क्रिया का रूप बदल गया यहाँ पर, वह गुस्से में चला गया। सो, सोना, सोना से क्या वाक्य बनेगा? मैं जल्दी सोता हूँ। आप कोई भी वाक्य लिख सकते हैं यहाँ पर। पढ़, पढ़ से पढ़ना, बच्चे पढ़ रहे हैं, पढ़ना क्रिया का रूप बदल गया। लिंग और वचन के अनुसार क्रिया का रूप भी बदल जाता है। बच्चे पढ़ रहे हैं, बच्चे पढ़ते हैं, ऐसे आप कोई भी वाक्य लिख सकते हैं।